जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। जब मूवी का कंटेंट फ्रेश रहता है, नया रहता है, गाने हिट रहते हैं, तो उसको पब्लिक देखने ज़रूर जाती है। Ek Villain जो कि दो हज़ार चौदह में रिलीज़ हुई थी, उस समय उस मूवी की जो ओपनिंग हुई थी वो करीब 16 करोड़ रुपए की हुई थी। तो ऐसे में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Ek Villain Returns की ओपनिंग जो कि उसके सामने बताई जा रही 7 करोड़ है, उसमें कितनी ज़्यादा गिरावट आई है। साथ ही साथ इस मूवी को पहले दिन फ्रेंचाइजी का होने का भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा मिला है। इसके बाद आ, मतलब सैटरडे और संडे बहुत ज़्यादा क्रूशियल रहने वाले हैं, क्योंकि माउथ पब्लिसिटी जो होगी वो इन दो दिनों में मैटर बहुत ज़्यादा करने वाली है। अगर माउथ पब्लिसिटी अच्छी हुई, मूवी को लोगों ने पसंद किया, तो फिर उसके बाद अगले हफ्ते का कलेक्शन ठीक हो सकता है, वरना जो हाल शमशेरा का हुआ है वही हाल इसका भी होगा। और पहले हफ्ते में शमशेरा जो कि 40 करोड़ ही कमा पाई है, Ek Villain Returns मुझे नहीं लगता कि तीस करोड़ का आंकड़ा, पच्चीस तीस करोड़ का भी आंकड़ा टच कर पाएगी। बहरहाल जो भी कुछ आंकड़े निकल कर सामने आ रहे हैं वो तो फिलहाल यही चीज़ दर्शा रहे हैं। अगर हम बात करें मूवी के बजट के बारे में तो कहा यह जा रहा है कि मूवी का बजट 50 करोड़ है, लेकिन अगर हम लोग सैलरीज की बात करें तो John Abraham ने सैलरी ली है करीब 20 करोड़ रुपए, Arjun Kapoor ने लिए करीब 6 करोड़ रुपए, Disha Patani ने लिए 2 करोड़, Tara Sutaria ने लिए 1 करोड़, तो 29 करोड़ तो यही हो गया। तो ऐसे में अगर हम 50 करोड़ की बात करें तो 29 करोड़ ये हो गया, तो 10-11 करोड़ तो इसके एडवर्टाइजिंग मार्केटिंग में ही लग गया होगा, तो 40 करोड़ तो यहीं खर्च हो गया। तो क्या मूवी बनाने में मात्र 10 करोड़ रुपए लगे? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस मूवी का बजट कम से कम 70 से 80 करोड़ है, लेकिन क्योंकि अगर इसका ओरिजिनल बजट बाहर कर दिया जाएगा तो सीधी सी बात है कि कलेक्शन जो मूवी का आ रहा है, पब्लिक आज की डेट में कलेक्शन वर्सेस बजट देख के चलती है कि बजट के मुकाबले अब मूवी कितना कलेक्शन कर। जैसे शमशेरा के साथ डेढ़ सौ से पौने दो सौ करोड़ का उसका बजट था और उसके सामने मूवी ने कलेक्शन किया कितना, 40 करोड़ का भी नहीं कर पाई एक हफ्ते में, तो उसको फ्लॉप इतनी बुरी तरीके से माना जा रहा है और इसका सीधा सीधा खामियाजा उसको ओटीटी पे भी भुगतना पड़ेगा। तो वही चीज़ मेकर्स चाहते नहीं, इसलिए इसका बजट बताया जा रहा है 40 से 50 करोड़ रुपए। लेकिन जब फीस ही एक्टर्स की करीब करीब 30 करोड़ हो रही तो आप मुझे बताइए ना उतने से बजट में फिर मूवी बनेगी कैसे। तो ऐसे में इसका बजट करीब करीब 70 से 80 करोड़ के आसपास का आप मान सकते हैं। इसके अलावा ये मूवी फ्लॉप क्यों नहीं होगी ये भी मैं बता देता हूँ। इतने घटिया कलेक्शन इसने पहले दिन किए हैं सात साढ़े सात करोड़ रुपए के, उसके बाद भी ये फ्लॉप सिर्फ इसीलिए नहीं होगी क्योंकि बालाजी की एक मल्टी मूवी डील हो चुकी है, ठीक है। तो ऐसे में ये मूवी मोस्ट प्रोबेबली नेटफ्लिक्स को जाने वाली है और नेटफ्लिक्स की डील करीब 40 से 50 करोड़ की ऑलरेडी हो चुकी है। वहीं अगर हम सैटेलाइट राइट की बात करें तो वो भी करीब करीब 30 करोड़ रुपए में बिक चुके हैं। तो ऐसे में इस मूवी ने 70 से 80 करोड़ तो अपने रिलीज से पहले ही कमा लिए। अगर इस मूवी को बॉक्स ऑफिस पर एक क्लीन हिट बनना है तो इसको 100 करोड़ का बिजनेस करना पड़ेगा, जो कि ये करती हुई कहीं से कहीं तक भी दिखाई दे नहीं रही है। अब ये जितने भी ट्रेड के आंकड़े हैं, अगर अब आप बोलेंगे कि भैया तुमको कहाँ से पता चल गए, तो अगर आप अपनी उंगलियों का इस्तेमाल करेंगे अपने कीबोर्ड के ऊपर और थोड़ा सा गूगल करेंगे ना, तो ये सारी जानकारियाँ आपको अलग अलग सोर्सेज से मिल जाएंगी। अब ज़रा और विस्तार में बात कर लेते हैं इस मूवी के पहले दिन के कलेक्शन के बारे में। Mohit Suri के डायरेक्शन में बनी फिल्म Ek Villain Returns थिएटर्स में 29 जुलाई को देश भर के सिनेमाघरों में रिलीज हो गई।
फिल्म में John Abraham, Arjun Kapoor, Tara Sutaria, Disha Patani lead role में है। इस फिल्म का पिछले दिन काफ़ी दिनों से बज़ बना हुआ था, काफ़ी अच्छी इसकी प्रमोशन और मार्केटिंग भी हुई थी। ये एक थ्रिलर एक्शन की फिल्म है, ऐसे में लोगों को उम्मीद थी कि ये फिल्म काफ़ी अच्छा करेगी। तो क्या ये फिल्म उम्मीदों पर खरा उतरी? वो तो खैर मैंने आपको कलेक्शन बता ही दिया है, लेकिन दर्शकों के अलावा इस मूवी को क्रिटिक्स ने भी कुछ खास रिस्पांस नहीं दिया, जिसकी वजह से फिल्म पर काले बादल तो ज़रूर मंडरा गए हैं। अब ऐसे में फिल्म ने एडवांस बुकिंग में करीब डेढ़ करोड़ रुपए का कमा लिए थे, लेकिन ट्रेड एक्सपर्ट्स के मुताबिक फिल्म ने शुक्रवार को करीब छः से आठ करोड़ रुपए कमाए हैं। बॉलीवुड में इस साल बहुत ही कम फिल्में हैं जो कि थिएटर्स पर पैर जमा पाई हैं। ऐसे में Ek Villain Returns में जब इतने सारे स्टार्स हैं और एक्शन फिल्म है, तो ये आगे अपना कैसा कलेक्शन करेगी, ये वाकई में देखने वाली बात होगी। क्योंकि अगर हम बात करें Arjun Kapoor और John Abraham की, तो इनकी दोनों की ही पिछली फिल्में फ्लॉप रही थी। तो ऐसे में इन दोनों के ही ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है आने वाले समय में अपनी मूवीज़ को हिट कराने का, और अगर वो ऐसा नहीं करा पाते हैं तो जाहिर सी बात है आने वाले समय में उनके जो करियर है उसके ऊपर भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लग जाएगा। मतलब आपको समझना पड़ेगा फिर कि कैसे क्या होता है, क्योंकि एक विलन को ऐसा नहीं कि स्क्रीन्स भी कम मिले, एक विलन को स्क्रीन्स भी काफ़ी अच्छे खासे मिले हैं। करीब देश भर में तीन हज़ार स्क्रीन्स के ऊपर रिलीज़ हुई है। तो ऐसे में अगर इस मूवी ने नब्बे करोड़ का बिजनेस नहीं किया तो बहुत ज़्यादा दिक्कत और नुकसान वाली बात हो सकती है। अगर हम बात करें सीधे सीधे फिगर्स की, तो करीब जो प्रोड्यूसर ने फिगर दिया है वो दिया है सेवन पॉइंट जीरो फाइव करोड़ का। ट्रेड फिगर की बात करें तो वो है सात करोड़ का, और ट्रेड एक्सपेक्टेशन जो कि मैंने आपको बताया वो छः से आठ करोड़ की थी। और अगर एक विलन की हम बात करें तो उसने जो फर्स्ट पार्ट आया दो हज़ार चौदह में, उसने करीब sixteen point seven two crore रुपए कमाए थे। अगर हम कुछ मूवी एनालिसिस करने वालों की बात करें तो सबसे पहले तरण आदर्श ने जो इसके आंकड़े दिए हैं उसके मुताबिक इसने फ्रेंचाइजी फैक्टर के कारण काफ़ी अच्छी ओपनिंग ली है। टायर टू सिटीज़ में बेसिकली और मास पॉकेट्स में सिंगल स्क्रीन्स में काफ़ी अच्छी चली है, और मेट्रोज़ में इतना कुछ खास हो नहीं पाया। और इसका कलेक्शन जो है, जो उन्हें प्रोड्यूसर फिगर दिया है वही बताया है सेवन पॉइंट जीरो फाइव करोड़ का। इसके अलावा इनका कहना है कि सेकंड डे ये साढ़े आठ करोड़ कमाएगी, तीसरे दिन ये करीब नौ करोड़ बीस लाख रुपए कमाएगी, चौथा दिन मतलब कि चार करोड़ पे जा सकता है और वही बहुत ज़्यादा क्रूशियल होगा। लाइफ टाइम बिजनेस की बात करें तो ये इनका कहना है चालीस से पैंतालीस करोड़, और Monday trade will life time मतलब इनका कहना है कि पचास से पचपन करोड़ का इसका uh, एक लाइफ टाइम बिजनेस हो सकता है। मूवी बजट देखिए, इनने भी वही बताया अस्सी करोड़ रुपए का मूवी बजट है, और नेटफ्लिक्स को इसको पचास से पचहत्तर करोड़ में बेच दिया गया। तो यहाँ पर काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। वहीं अगर हम बात करें सुमित कादिल की, तो एक्सपेक्टेड इन्होंने वही बताया रिजल्ट कि सात करोड़ रुपए का इसने बिजनेस किया हुआ है, जो कि अपने आप में काफ़ी ठीक है मूवी के बजट के हिसाब से। लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि एक विलन ने सबसे अच्छी चीज़ क्या करी। आदित्य चोपड़ा के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि वो अपनी मूवी को रिलीज़ होने के पहले उसके राइट्स बेचते नहीं, लेकिन यहाँ पर एक विलन ने क्या किया, रिलीज़ होने का इंतज़ार किया नहीं। धाकड़ ने भी यही किया था, रिलीज़ होने का इंतज़ार किया नहीं, पहले ही इन्होंने एक विलन ने अपने जो राइट्स थे वो बेच दिए, जिससे कि उन्होंने करीब सत्तर से अस्सी करोड़ ऑलरेडी कमा लिए हैं, जिसने कि मूवी का बजट तो क्लियर कर दिया है। अब जो होना है वो क्लियर कट कमाई होनी, फिर भले ही वो चार करोड़ हो या चालीस करोड़ हो। धाकड़ की जो मैंने बात कही थी, धाकड़ में दरअसल हुआ ये था कि कंगना रनौत ने इस मूवी को जी के साथ मिलकर बनाया था। बाद में इस मूवी को जो रिस्पांस मिला थिएटर के ऊपर, पब्लिक का जो रिस्पांस मिला, उसको देखते हुए समझ में आया कि भाई ये मूवी को कोई देख ही नहीं रहा है। मतलब पाँच करोड़ का कलेक्शन करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। मतलब क्लियर कट अगर हम फिगर्स की बात करें तो धाकड़ का जो बजट बताया जाता है वो करीब पिचासी करोड़ का बजट था, जिसमें कि अर्जुन रामपाल, दिव्या दत्ता, कंगना रनौत थे। और अब यकीन नहीं मानेंगे, इसका जो life time box office collection निकल कर आया था वो था three point seven seven crore, मतलब चार करोड़ भी नहीं। अगर मोटे तौर पर हम चार करोड़ भी मान लें तो ये इसके बजट का पाँच परसेंट भी नहीं था। तो ऐसे में पिछले कुछ समय में इस तरीके की फ्लॉप्स बॉलीवुड ने देखी हैं, वो भी मतलब हम बड़े लोगों की बात करें, ये बड़े सितारे हैं, कोई छोटे मोटे सितारे नहीं। कंगना रनौत जो कि क्वीन मानी जाती हैं, क्वीन ऑफ बॉलीवुड मानी जाती हैं, तो ऐसे में कई सारी चीज़ें हैं जो कि उनके ऊपर भी डिपेंडेंट थी, लेकिन उसके बाद भी उनकी ये बड़ी बजट की मूवी फ्लॉप हुई थी। तो ऐसे में Ek Villain Returns ने बहुत अच्छा दांव खेला है, जिसके कारण अब उनको पहले ही मतलब प्री रिलीज डील्स ही इतनी मिल गई थी कि उनका बजट जो था वो उसी में क्लियर हो गया था। और आने वाले समय में जो भी कुछ कमाई उनकी बॉक्स ऑफिस पर होगी, अच्छी होती बुरी होती है, उसमें उनका सभी कुछ कवर हो जाएगा। John Abraham का रोल इसमें हालांकि काफ़ी कम है, लेकिन सुनने में यही आया है कि John Abraham का इसमें रोल काफ़ी ज़्यादा दमदार है, कम होने के बावजूद। इसके अलावा Arjun Kapoor को एक बार फिर से क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है पब्लिक से। Arjun Kapoor का तो करियर दांव पे लगा हुआ है इस मूवी के साथ में, तो अगर वो अच्छा प्रदर्शन नहीं करते हैं इस मूवी में तो ऑब्वियस सी बात है, मतलब ये मूवी अगर अच्छा नहीं करती तो आगे आने वाले समय में उनके लिए प्रोजेक्ट्स काफ़ी मिलना मुश्किल हो जाएंगे। लेकिन क्योंकि वो एक स्टार किड हैं तो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ तो प्रोजेक्ट उनको घूम फिर के मिल ही जाएंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर हम कुछ और मूवीज़ की बात करें तो दो मूवीज़ और इस समय बॉक्स ऑफिस पर टिकी हुई हैं। पहली मूवी तो है भाई विक्रांत रोना, जिसने कि हिंदी पट्टी पे करीब पहले दिन रिलीज़ के एक करोड़ रुपए कमाए थे, लेकिन दूसरे दिन उसको Ek Villain Returns का थोड़ा सा घाटा का सामना करना पड़ा क्योंकि स्क्रीन्स कम हो गए, और दूसरे दिन उसका कलेक्शन गिर के आ गया करीब पचास से पचहत्तर लाख के पचहत्तर लाख के करीब उसका कलेक्शन गिर के आ गया है। इसके अलावा अगर हम शमशेरा की बात करें तो ये शमशेरा ने तो बिल्कुल दम तोड़ दिया है, मतलब दूसरा शुक्रवार आते आते इस मूवी का कलेक्शन पचास लाख पे गिर चुका है। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई ये मूवी अब क्या कुछ भविष्य देखने वाली है अपना। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है और आपको क्या लगता है कि Ek Villain Returns का कलेक्शन कितना जाएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।